ओम सिरी गनेश आयनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 दिसम्बर बुद्वार के रासी फल के बारे में की हा दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्थित्टी आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्थ होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें, कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें, ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके, धन्यधान प्राप्ती के उदेश्यों की आज पूर्टी हो सकती है, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तों सा अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे, तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा, युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से राहत मिलेगी, आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं, दिन की में ही अपने महत्पपून कार्रों से संबंदित रूप रेखा आप बना ले, संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक राहत आपको मिलेगी, दोस्तों कुछ समय से आप अपने अंदर अधबुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे, अंदर छिपी प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें, इस समय की की गई महनत के निकट भविस्थे में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं, दोस्तों आज किसी काम में ऐप प्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं, अपने काम के प्रत प्रति एकागर चित रहें, इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं, विध्यार्तियों को भी किसी कमपटीशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना हैं, दोस्तों इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा, इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें, अगर प्रॉपर्टी संभन्दित कोई आज आप योजना बना रहे हैं, तो आज उसके फली भूत होने का समय आ गया है, जी हदोस्तों आज भाग्ये आपके पक्ष में हैं, पिछले कुछ स समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी, आज उन कारों का बूरा होने का समय आ गया है, आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं, जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपके लिए क् प्रियास करें, ताकि घर परिवार में शुक्षांती समर्दिक की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संबब हो सके, माता पिता का ख्याल रखें, किसी भी तरह की समस्या होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें, दोस्तों साथिसाथ किसी समय भावुकता और आल आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है, परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं, दोस्तों आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी, आप अपनी कोई महत्वपूर्ण वस्तु आज कहीं रख कर भूल सकते ह या खो सकती हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना बरतें, दिल की बजाए दिमाग से निर्नेलें, भविस्ते की चिंता को छोड़कर वर्तमान गतिविद्यों पर ध्यान अधिक केंदरित रखें, ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदाएक साबि कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती हैं, इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना आति आवशक हैं, आज कोई पेमेंट भी आपको करनी पड़ सकती हैं, जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कम जोर खुश सकती हैं, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपकी लवलाइफ के सिरेने वाली हैं, दोस्तों के साथ फैमिली getting together होना, तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा, तथ्था परिवार के लोग भी खुश रहेंगे, दोस्तों सात-े-सात परिवार में कुछ इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी व्यतीत करें। वैवसाइक गति विदियों में छोटी छोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा। आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी। नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आदार पर तरक्की के योग बन रहे हैं। दोस्तों साथ-साथ किसी अन्जान व्यक्ति से अचाना के घनिष्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है। इसलिए अपने वेवसाइक गति विद्यों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें। नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समालखर रखने की आवश्यक्ता है। विद्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने वाला है। साथिसाथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं। जिससे आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है। दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी। इसलिए उच्चित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें। साथी साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वैयाम करें, स्वास्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश होपाई क्या हैं। दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को मोदक का भोग लगाएं। इसके बाद आप उस मोदक को स्वैम ना खाकर दूसरों को खिलाएं। जैद दोस्तो ऐसा करने से भघवान श्री गनेस जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही हैं समस्त परेशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फॉलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहे हैं भगवान श्री गनीश जी के आसिरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनीश दीका सिर्वाद आपको प्राप्त हूँ सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनीश वश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद